आप सबको जय मसीह की। आज पवित्र आत्मा के अवतरण पर्व के पश्चात 21वां रविवार है और आज का जो रविवार है वो एक स्पेशल रविवार है। आज हम इसको रिफॉर्मेशन संडे के रूप में बना रहे हैं। तो आज से करीब 503 साल पहले, यानी कि 31 अक्टूबर 1517 में मार्टिन लूथर जो एक पास्टर थे, कैथलिक और साथ ही साथ एक प्रोफेसर भी थे, उन्होंने कासल चर्च जो विटनबर्ग जर्मनी में है, वहाँ पे उस चर्च के बाहर अपनी पचानवे थीसिस लगा लगाई। जो उनकी थीसिस थी वो मेन उनके जो पॉइंट्स थे वो थे, उस समय का जो चर्च था वो बहुत ज़्यादा करप्शन में चला गया था। जो जो उस समय के जो लीडर्स थे वो करप्ट हो गए थे और लोगों के बीच में परमेश्वर का सुसमाचार सुनाने की जगह वो अपना फ़ायदे के अनुसार चर्च को चला रहे थे। और ये सब चीज़ों को देखकर जो मार्टिन लूथर थे वो उनको ये सब अच्छा नहीं लगा और उन्होंने इसी के विरोध में अपनी जो पचानवे थीसिस थी वो लिख, जो उन्होंने पॉइंट्स जो लिखे थे वो उस चर्च के बाहर लगाए। और उसी के बाद हम ये कह सकते हैं कि जो रिफॉर्मेशन था और जिसके बाद प्रोटेस्टेंट चर्च की स्थापना हुई, उसका जन्म हुआ और धीरे धीरे करके उनके जो उनका विरोध था उसके बाद जो प्रोटेस्टेंट थे वो अलग हुए और फिर प्रोटेस्टेंट चर्च बना। तो आज हम उसी की यादगारी में आज का जो इतवार है हम उसको बनाते हैं। तो जो आज का पैसेज लिया गया है वो लूका का सुसमाचार से लिया गया है, लूका 11 और उसकी सैंतीस से चौवन आयत तक। तो इसमें हम देखते हैं कि यहाँ पे भी यीशु मसीह जो है वो इसी चीज़, इसी मुद्दे पे या इसी चीज़ पे जो फरीसीज थे उनका विरोध कर रहे थे। और हम देखते हैं कि यीशु मसीह का जो वाद विवाद था फरीसियों के साथ, वो हमें सुसमाचार में हमें कई जगह मिलता है, क्योंकि जो फरीसी थे और जो सदूकी थे और जो व्यवस्थापक थे, कानून के जानकार थे, वो सब यीशु मसीह के पीछे पड़े हुए थे कि किस तरह से उसको वो घेरे, किस तरह से उसे पकड़े या लोगों के सामने उसको बदनाम करे या उसको किस तरह से अपने रास्ते से हटाए। तो इसी चीज़ के लिए वो लगे रहते तो तो यीशु मसीह और उनके बीच में अक्सर वाद विवाद और ऐसी चीज़ें होती रहती थी। और आज भी हम देखते हैं कि किस जो जब हम शुरू में देखते हैं सैंतीसवीं आयत में, वहाँ देखते हैं एक फरीसी ने यीशु मसीह को अपने घर पर भोजन के लिए आमंत्रित किया। तो हम ये भी देखते हैं कि यीशु मसीह जो थे वो कोई भी उनको जो अपने घर पे आमंत्रित करता था, ख़ासतौर पर अगर वो अविश्वासी भी होता था या दूसरे जेंटाइल्स भी होता था तो भी यीशु मसीह उसके घर पर जाकर भोजन करा करते थे और वो मना नहीं करते थे। और भी जगह हमने देखते हैं, जैसे जकाई का देखते हैं, उसने भी यीशु मसीह को अपने घर पे इनवाइट किया था और यीशु मसीह वहाँ गए थे। इसी तरह से ये जो फरीसी था, इसने भी यीशु मसीह को अपने घर पर आमंत्रित किया भोजन करने के लिए और वहाँ पे वो यीशु मसीह उधर गए। और यीशु मसीह ऐसे इसलिए भी हम कह सकते हैं कि वो उन इन्विटेशंस को उन को कबूल कर लेते थे क्योंकि वो ये ऐस, इस चीज़ का मौका देखते थे कि यहाँ पे अब मुझे सुसमाचार सुनाने का मौका मिलेगा। तो ये नहीं कि यीशु मसीह को खाना खाना होता था या वो कुछ बात और थी, लेकिन वो उस चीज़ को एज ए अपॉर्चुनिटी देखते थे कि वो किस तरह से गॉस्पेल वहाँ पे उन लोगों को बता सकते हैं। तो जब यीशु मसीह वहाँ गए और वो भोजन करने के लिए बैठ गए तो जो फरीसी थे वो देखकर अचंभा करने लगे कि भोजन करने से पहले उसने स्नान नहीं किया। जो एक रिचुअल सेरेमनी होती थी, जो एक उस समय की रीति अनुसार होता था कि खाना खाने से बैठने से पहले अपने हाथ पैर को अच्छे से धो लिया जा, धोया जाता था, अपने आप को अच्छे से साफ किया जाता था और उसके बाद वो खाने के लिए बैठते थे। लेकिन यहाँ पे यीशु मसीह वहाँ जब उस घर में पहुँचे और वो भीतर जाकर भोजन करने के लिए बैठ गए, तो जो फरीसी थे जिस जिन्होंने उसको जिन जिसने उसने उनको इनवाइट किया था, वो ये देखकर अचंभा करने लगा कि उसने स्नान नहीं किया, रीति अनुसार अपने हाथ पैर अच्छे से नहीं धोए। और यीशु मसीह जो खुद परमेश्वर थे और वो उसके मन की बात को जान गए, वो समझ गए कि उसके मन में क्या है। तो जब वो वहाँ वो खाने के लिए बैठे और वहाँ पे जो बर्तन थे, तो उन्होंने सबसे पहले उसी का एग्जाम्पल लिया और उन्होंने कहा, प्रभु ने उससे कहा, हे फरीसियों, तुम कटोरे और थाली को ऊपर से मांजते हो, परंतु भीतर अंधेरा और दुष्टता भरी है। तो उन्होंने उन बर्तनों का एग्जाम्पल लेकर और उन्होंने उनके अंदर के जो अशुद्धता थी उसके बारे में उन्होंने कहा कि तुम ऊपर ऊपर से तो सफाई रखते हो, जैसे वो अचंभा कर रहा था कि वो खाना खाने बैठ गए और उन्होंने स्नान नहीं किया या हाथ पैर नहीं धोए, अपने जो हाथ उनकी सफाई नहीं करी। लेकिन यीशु मसीह यहाँ पे जो बात कर रहे हैं वो उसके अंदरूनी शुद्धता की बात कर रहे हैं कि तुम अंदर से तो साफ नहीं हो, बाहर से तो तुम दिखावा करते हो। और जिस तरह से जो फरीसी और सदूकी थे, जो वो लोग भी बाहर बाहर से तो अपने आप को बहुत पवित्र रखते थे और उन्होंने जो मूसा मूसा के जो व्यवस्था थी उसको, उसमें जो उसके जो लॉज थे उसको उन्होंने इतने ज़्यादा उसको बढ़ा दिए थे, इतने ज़्यादा ज़्यादा और भी छोटे छोटे उसमें लॉज जो थे वो उसमें इंक्लूड कर दिए थे कि वो छः वो करके 613 जो थे वो जो कानून थे वो बन गए थे, लॉज जो थे वो बन गए थे। उसमें से जो तीन सौ पैंसठ थे वो नेगेटिव थे और 218 पॉजिटिव थे कि तुम ये करोगे, ऐसा करोगे तो तुम्हारे साथ वो होगा। तो वो चीज़ को वो ऊपर ऊपर से तो सब वो मानते थे और लोगों को भी उनको मानने के लिए मजबूर करते थे या उनको मानने के लिए कहते थे, लेकिन अंदरूनी तौर पर वो शुद्ध नहीं थे। अंदरूनी तौर पर वो लोगों को लूटने का मौका देखते थे, लोगों को किस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाए, अपने अपने जेबों को भरे, उस चीज़ में उनका ज़्यादा रहता था। तो वही चीज़ यीशु मसीह यहाँ पे कहते हैं कि तुम अंदर से, अंदर की शुद्धता को क्यों नहीं देखते हो। और जो फरीसी थे वो, उन्होंने अपने खुद के जो कानून बनाए हुए थे, जो लॉज बनाए हुए थे, वो उस, खुद उसको वो फॉलो नहीं करते थे, बल्कि लोगों को वो डरा कर या उनको किसी तरह से उनको करके फॉलो करने के लिए कहते थे। फिर इकतालीसवीं आयत में हम देखते हैं, वहाँ लिखा है अपनी भीतर वाली वस्तुओं का दान कर दो। तो अपनी भीतर वाली वस्तु ही कौन, क्या होता है हमारे अंदर की जो वस्तु है वो क्या होगी? वो होगी हमारा मन, हमारा दिल, हमारा जो प्रेम है वो हमें दान करना है। और वो किसको दान करना है? वो हमें परमेश्वर को दान करना है। अगर हम ये चीज़ें परमेश्वर को दान कर देंगे तो आगे वो कहता है सब कुछ तुम्हारे लिए शुद्ध हो जाएगा। जब हमारा मन परमेश्वर की तरफ लगा होगा, जब हमारा दिल है वो परमेश्वर के कामों में लगा होगा, जब हमारा जो प्रेम है वो दुनियावी चीज़ों से ज़्यादा परमेश्वर को हमारा दिल, हम जब प्रेम करेंगे, उसके पीछे चलेंगे, अपना जो स्नेह है उसके लिए रखेंगे, तो वो हमारा, तो हमारा जो सब, हमारे लिए सब कुछ शुद्ध हो जाएगा। फिर हमें उस शुद्धता, जो हम भारी शुद्धता के बारे में जो फरीसी परेशान थे और भारी शुद्धता पे ज़्यादा उनका जोर रहता था, वो हमारा और हमारा अंदरूनी और भारी हर तरीके से हम लोग शुद्ध हो जाएँगे अगर हम अपना प्यार, अपना दिल, अपना और अपना मन जो है वो हम परमेश्वर की तरफ लगाते हैं। फिर वो बयालीसवीं आयत में हम देखते हैं, वो कहता है, पर हे फरीसियों तुम पर हाय, तुम पुदीने और सुदाब का और सब भांति के साग पात का दशवांश देते हो, परंतु न्याय और परमेश्वर के प्रेम को टाल देते हो। चाहिए तो था कि इन्हें भी करते और उन्हें भी ना छोड़ते। तो यहाँ पे यीशु मसीह उनसे फिर कहते हैं कि वो दस, कि वो व्यवस्था को तो मान रहे थे कि दसवां भाग हमें अपनी संपत्ति का देना है या अपनी आय का देना है, वो देते थे, चाहे वो उनका साग पात होता था, चाहे पुदीना, चाहे वो जो भी खेती बाड़ी होती थी, वो सब चीज़ का दशवांश तो परमेश्वर को देते थे, लेकिन वो क्या नहीं करते थे, वो न्याय नहीं करते थे और परमेश्वर के प्रेम को टाल देते थे। उनके अंदर परमेश्वर का प्रेम नहीं था और लोगों के प्रति जो उनकी जो उनको न्याय करना था, जो उनकी पोजीशन थी, लोगों को सही रास्ता दिखाना था, परमेश्वर की राह पर लेके जाना था, वो काम वो नहीं कर रहे थे। और यीशु मसीह कहता है कि ये अच्छा होता कि तुम दोनों करते, कि तुम न, तुम उन्हें भी नहीं छोड़ते, चाहिए तो था कि इन्हें भी करते और उन्हें भी ना छोड़ते, कि तुम दशवांश तो देते और जो तुम अपने अच्छे काम कर रहे हो वो तो करते, और साथ ही साथ न्याय और प्रेम भी, परमेश्वर के प्रति तुम्हारा प्रेम भी होता।
तो वो तुम्हारे अंदर अभी नहीं है। फिर आगे हम देखते हैं तैतालीसवीं आयत में वहाँ लिखता है, हे फरीसियों, तुम पर हाय, तुम आराधनालयों में मुख्य मुख्य स्थान और बाजारों में नमस्कार चाहते हो। तो जो फरीसी थे वो बड़े बड़े स्थान और अपनी इज्जत वो हर जगह चाहते थे। वो चाहते थे कि उनको बाज़ारों में लोग नमस्कार करें, लोग उनके आगे झुककर उनको दंडवत करें। अच्छे अच्छे स्थान जहाँ अगर कहीं वो फंक्शन में या पार्टी में जाते हैं तो उनको अच्छे अच्छे स्थानों पर बिठाया जाए। लेकिन वो उन चीज़ों को तो चाहते थे, लेकिन जो परमेश्वर का प्रेम उनके अंदर होना चाहिए था, जो जिस काम के लिए वो थे, जो व्यवस्था का पालन उनको करना था, जो अंदरूनी तौर पर करना था, वो उसको फॉलो नहीं कर रहे थे। फिर चौवालीसवीं आयत में वो कहता है, हाय तुम पर, क्योंकि तुम उन छिपी कब्रों के समान हो जिन्हें, जिन पर लोग चलते हैं परंतु नहीं जानते। यानी कि जब हम कब्रें, कब्र के बारे में हम जानते हैं कि वो अंदर से तो जब उस किसी किसी की लाश होती है तो वो अंदर उस सड़ी होती है, गली होती है, वहाँ कीड़े मकोड़े होते हैं, लेकिन ऊपर से हम लोग कब्र को बहुत सुंदर बना देते हैं। बहुत से लोग मार्बल लगवा देते हैं, अच्छा अच्छा उस पर सजावट होती है, कई लोग ऊपर से शेड भी लगवा देते हैं। तो ऊपर से तो हम खूबसूरत कर देते हैं, लेकिन अंदर से जो कब्र की हालत होती है उसको कहते हैं कि मुर्दा ही जानता है। तो उस तरह से वो यीशु मसीह उनका जो उनको उस चीज़ से कंपेयर कर रहे थे कि तुम बाज़ारों में और लोगों के सामने तो तुम बड़े शुद्ध होकर घूमते हो, बड़े अच्छे अच्छे कपड़े पहनकर और बड़े पवित्र होकर घूमते हो, लेकिन अंदर से जो तुम्हारी जो गंदगी है, जो शरण है, जो तुम्हारे अंदर दुष्टता है, तुम्हारे अंदर जो लालच है, लोभ है, वो कोई नहीं देख पाता। तो तुम उन कब्रों के समान हो। उनको इस तरह से यीशु मसीह बोलता है। तब एक व्यवस्थापक, पैंतालीसवीं आयत में हम देखते हैं, तब एक व्यवस्थापक ने उसे उत्तर दिया, हे गुरु, इन बातों के कहने से तू हमारी निंदा करता है। तो फिर वो जब यीशु मसीह जब ये सब बातें बोल रहे थे तो उनको बेइज्जती लगी, उनको ये लगा कि हमारे बीच में आकर, हमारे घर में आकर हमारे लिए ही ऐसी ऐसी बातें बोल रहा है, हम पर ही हाय कर रहा है, हमारे को ही नीचा दिखा रहा है। हालाँकि यीशु मसीह सही बात बोल रहे थे, उनको आईना दिखा रहे थे, लेकिन वो उनको उस बात को वो चुप गई। तो उसमें से एक व्यवस्थापक खड़ा होकर उनको बोला कि तू हमारी निंदा करता है। तो यीशु मसीह ने ये नहीं कि उस समय एकदम से बोल दिया हो, जैसे कई लोग करते हैं, अगर उनको कोई ऐसी पॉइंट आउट कर दे कि तुम हमारी बेइज्जती कर रहे हो हमारे घर में आकर, तो हम एकदम से चुप हो जाएँगे या उससे माफ़ी मांगेंगे या हम उस बात को काट कर दूसरी बात शुरू कर देंगे। लेकिन यीशु मसीह ने ऐसा नहीं करा। वो उस व्यवस्थापक को बोलने लगे, हे व्यवस्थापकों, तुम पर भी हाय, तुम जो, तुम ऐसा बोझ जिन, जिन, जिनको उठाना कठिन है मनुष्य पे लाद देते हो, परंतु आप उसे छूते, आप उसे उन बोझ को अपनी एक उंगली से भी नहीं छूते। तो यहाँ पे जो बोझ की बात यीशु मसीह कर रहे हैं, जैसे मैंने पहले कहा कि उन्होंने वो जो मूसा की जो व्यवस्था थी, जो दस आज्ञाएं थी, उनको और ज़्यादा छोटा करते गए और उनको और ज़्यादा उसमें से उन्होंने कानून निकाल दिए और इतने ज़्यादा कानून बना दिए, इतने ज़्यादा लॉ वो आज्ञाएँ बना दी कि लोग उनको फॉलो करने के लिए बहुत उनको कठिनाई होती थी। लोग उनको परेशान होते थे कि, कि किस तरह से वो उन चीज़ों को फॉलो करें। लेकिन आगे यीशु मसीह कहता है कि तुम उनको अपनी छोटी उंगली से भी नहीं उठाते, तुम उनको खुद नहीं मानते हो, तुम खुद उन व्यवस्थाओं पे नहीं चलते हो, तुम खुद उन लॉज पे नहीं चलते हो, लेकिन लोगों को चलने के लिए मजबूर करते हो, लोगों पे तुमने वो बोझ डाल दिया है, तो तुम पर भी हाय। और उसको उन जो आज्ञाएँ तुम लोगों को कहते हो मानने के लिए, उन आज्ञाओं को तुम खुद नहीं मानते हो। जबकि परमेश्वर, पहला यूहन्ना पहला यूहन्ना और उसकी पांच बाब की तीसरी आयत में लिखा है, और परमेश्वर का प्रेम यह है कि हम उसकी आज्ञाओं को माने और उसकी आज्ञाएं कठिन नहीं है। तो उसकी आज्ञाएं जो ये हमें आज्ञाएं मिली हैं वो कठिन नहीं है, और वो कहता है हम उसे माने, लेकिन उन्होंने जो व्यवस्थापक थे उन्होंने उन आज्ञाओं को कठिन बना दिया था, लोगों को उस पर चलना मुश्किल था। तो वो इस बात के लिए यीशु मसीह कहते हैं। फिर सैंतालीसवीं आयत में कहते हैं, हाय तुम पर, तुम उन भविष्यवक्ताओं की कब्र बनाते हो जिन्हें तुम्हारे बाप दादाओं ने मार डाला था, अतः तुम गवाह हो और अपने बाप दादाओं के कामों से सहमत हो, क्योंकि उन्होंने उन्हें मार डाला और तुम उनकी कब्रें बनाते हो। इसलिए परमेश्वर की बुद्धि ने भी कहा है, मैं उनके पास भविष्यवक्ताओं और प्रेरितों को भेजूंगी और वह उनमें से कुछ को मार डालेंगे और कुछ को सताएंगे, ताकि जितने भविष्यवक्ताओं का लहू जगत की उत्पत्ति से बहा गया, सबका लेखा इस युग के लोगों से लिया जाए। हाबिल की हत्या से लेकर जकरिया की हत्या तक, जो वेदी और मंदिर के बीच में घात किए गए थे, मैं तुमसे सच कहता हूँ, इन सब का लेखा इस समय के लोगों से लिया जाएगा। तो जब यीशु मसीह यहाँ पे कहते हैं कि तुमने, तुम्हारे बाप दादाओं ने उन भविष्यवक्ताओं को मारा, जब वो भविष्यवक्ता परमेश्वर के द्वारा भेजे गए थे, जो तुम्हें सही रास्ता दिखाने के लिए भेजे गए थे, और जो ओल्ड टेस्टमेंट में जिसके, जिनको तुम फॉलो करते हो पुराने नियम में, और उन, उनको उस, तुम्हें उनकी इज्जत करनी चाहिए थी, तुम्हें उनके आदर करना चाहिए था, लेकिन तुम्हारे बाप दादाओं ने उनको मार दिया और अब तुम उनके कब्रों को तुम बनाते हो। यानी कि तुम जो भविष्यवक्ता थे उनकी, उनकी जो जो चीज़ें थी जो उन्होंने बताई थी उसको ऊपर ऊपर से तो दिखाते हो, मानते हो, लेकिन अंदर से उस पर विश्वास नहीं करते हो, खुद उस पर नहीं चलते हो। तो तुम जो तुमने उन लोगों उन लोगों की जो कब्रें, इसी तरह से वो कहता है कि तुम उनकी कब्रें अपने मनों में बना रखी है और तुम उसको न, उनके उनके ऊपर खुद नहीं चलते हो। और वो कहता है कि जो व्यवस्था के जो परमेश्वर व्यवस्था में जो परमेश्वर के प्रति पवित्र होना चाहिए, तुम्हारा दिल जो पवित्र होना चाहिए, और जो जो भविष्यवक्ता थे उनके प्रति तुम्हारी जो इज्जत होनी चाहिए, उनको तुमने उनकी टीचिंग को अपने मनों में रिजेक्ट कर दिया, उनको नहीं मानते हो और अपने बनाई हुई व्यवस्था पर, अपने बनाए हुए जो तुमने लॉ है उसके ऊपर तुम चलते हो और लोगों को भी उस पर चलने के लिए मजबूर करते हो या उनको उस, उसके लिए उस, उनको प्रेरित करते हो। तो वो बाद में फिर आखिरी में यीशु मसीह कहता है कि बावनवीं आयत में, हाय तुम व्यवस्थापकों पर, तुमने जो कुंजी, ज्ञान की कुंजी ले तो ली, परंतु तुमने आप ही प्रवेश नहीं किया और प्रवेश करने वालों को भी रोक दिया। तो जो ज्ञान की कुंजी थी, जो व्यवस्था के बारे में उनका ज्ञान था, जो वचन के बारे में उनका ज्ञान था, वो उन्होंने खुद तो सीख लिया, लेकिन वो ना खुद उस पर चलते थे और ना वो किसी को उस पर चलने देते थे, ना उसको परमेश्वर लिखा है ना कि ना तुम उसमें प्रवेश करते थे और ना किस प्रवेश करने वालों को भी रोक देते थे। तो वो इसलिए उनको वो कहता है, हाय तुम पर कि तुम तुमने ऐसा किया। फिर आखिरी में हम देखते हैं कि यीशु मसीह कहता है, जब वह वहाँ से निकला तो शास्त्री और फरीसी बुरी तरह उसके पीछे पड़ गए और छोड़ने, छेड़ने लगे कि वह बहुत सी बातों की चर्चा करे और घात में लगे रहे कि उसके मुँह से कोई बात पकड़े। तो वो फिर यीशु मसीह के पीछे पड़ गए कि वो उसके पीछे पीछे चले और उसको हर बात में उसको छेड़ रहे थे, उसको उसके, उससे सवाल कर रहे थे कि वो किसी तरह से कुछ ऐसा बोले कि वो उसको या तो उसको लोगों के घात करने के लिए उसका मुँह की बात को वो पकड़े कि उस पर कुछ इल्ज़ाम लगाया जाए, वो कुछ ऐसी बात बोल दे कि जिसके जिसके द्वारा उसको पकड़ लिया जाए या उसको सज़ा देने के लिए गिरफ्तार कर लिया जाए। तो वो इन चीज़ों में वो लगे रहे। तो आज भी हम देखते हैं कि जो वचन आज हमारे लिए है या जो हमने देखते हैं कि किस तरह से मार्टिन लूथर ने उस समय के जो चर्च था, उस समय के जो लो, लोग थे, जो व्यवस्था थी, उसके विरुद्ध वो खड़े हो गए और उन्होंने उसके ऊपर विरुद्ध आवाज़ उठाई। और यहाँ पे भी यीशु मसीह जो है वो जो फरीसी थे, जो व्यवस्थापक थे, उनको उनको वो आईना दिखा रहे हैं, उनको वो उनकी सच्चाई बता रहे हैं कि किस तरह से उनका जीवन है। तो आज जब हम हम भी देखें अपने ऊपर, हम लोग अपना मुआयना करें या अपनी कलीसिया का मुआयना करें या अपने चर्च का, अपनी डाइसिस को देखें, तो क्या हम जो हमारे अंदर जो एक लाइट रोशनी आनी चाहिए, जिसके बारे में हम देखें तो तैंतीसवीं आयत में वो यीशु मसीह बता रहे हैं, तो वो हमारे अंदर से वो रोशनी है कि अभी भी हम अंधकार में हैं। क्या हम लोगों को यीशु मसीह के पीछे लेके आ रहे हैं या उनके बारे में बता रहे हैं, या उनको हम जैसे खुद दूर हैं यीशु मसीह से तो औरों को भी उससे दूर कर रहे हैं? क्या हम दूसरों को इनकरेज कर रहे हैं कि यीशु मसीह के पीछे और वो आए, यीशु मसीह की शिक्षाओं को माने? क्या हम क्या हम पवित्र समय, अपना समय पवित्रता में बिताते हैं? क्या हम पवित्र होने के लिए कोशिश करते हैं या हम दिखावा कर रहे हैं पवित्र होने का, या हम सचमुच में पवित्र हैं? क्या हम हमारी जो प्रायोरिटीज़ है, हमारे जो वो परमेश्वर है या हमारी प्रायोरिटीज़ कुछ और है? क्या हम जो हमारा जीवन है वो एक सच्चे मसीह का जीवन है या हम एक मसीह होने का मसीह टैग लेकर, मसीह नाम लेकर अपने जीवन में चल रहे हैं? तो आज हम सबको ये रिफ्लेक्ट करना है, अपने लिए करना है, अपनी कलीसिया के लिए करना है, अपने चर्च के लिए करना है कि क्या सचमुच हमारे चर्च के के द्वारा, हमारी कलीसिया के द्वारा या हमारे जीवन के द्वारा लोगों के तक वो रोशनी पहुँच रही है, वो ज्योति पहुँच रही है जो हम, जो हमें मिली है। क्या जो वचन हमें मिला है, जो एक, जो जीता जागता वचन है, क्या वो वचन हमने अपने तक सीमित कर रखा है कि हम दूसरों तक भी उनको पहुँचा रहे हैं या खुद उस वचन पर चल रहे हैं? तो ये सारे विचार आज हमें करना है। जहाँ जिस तरह से मार्टिन लूथर ने एक पूरे, हम कह सकते हैं कि पूरे चर्च के विरुद्ध, एक व्यवस्था के विरुद्ध वो खड़े हो गए और उन्होंने इतना बड़ा चेंज लाए और उनके जो साथ में लोग थे, और क्या तो वो, वो ऐसा करने के लिए जब सामर्थी हुए तो क्या हम लोग वो नहीं कर सकते? क्या हम लोग ना केवल अपने जीवन को बदले बल्कि अपने चर्च को बदले, अपने डायसिस को बदले, अपने जितने मसीह परिवार हमारे आसपास हैं हम उनके जीवन को बदले? तो वो चीज़ हमें देखनी है। क्या हमारे अंदर वो चाह है कि हम परमेश्वर के कामों को करें? क्या हम परम, जो शिक्षा परमेश्वर हमें दे रहा है या जो चीज़ें अभी हमने वचन में देखी, क्या हम वैसे ही चल रहे हैं कि नाम के लिए हम मसीह हैं और दिखावे के लिए हम लोग जब चर्च आते हैं तो बहुत अच्छे कपड़े पहनकर साफ सुथरे हाथ में बाइबल लेकर आ गए और अंदर से हमारे मनों में अभी भी मैल है कि हम चर्च में बैठकर दूसरों के बारे में बुरा सोच रहे हैं, दूसरों को देखकर हम खुश नहीं हो रहे हैं। तो वो चीज़ें हमें अपने अंदर जांचनी है कि मैं अगर चर्च आया हूँ, आगे खुदा करे आने वाले जल्दी समय में हम लोग फिर से परमेश्वर के भवन में आकर उसकी आराधना करें, तो हम ये सोचें कि आज जब मैं चर्च आया हूँ तो जो मेरा समय चर्च के बिना बीता है, छः महीने सात महीने जो हम चर्च नहीं आ पाए, तो वो मेरे लिए क्या, उनके क्या मायने थे? क्या मैं उसमें शुद्ध हुआ? क्या मैंने और परमेश्वर की नज़दीकी को पाया या और मैं परमेश्वर से दूर हो गया? आज मैं जब चर्च आता हूँ या आई हूँ तो क्या मेरा मन शुद्ध है, मेरे अंदर कोई बुराई नहीं है कि मैं किसी को देखकर खुश हूँ कि दुखी हूँ? तो वो चीज़ें जब हम अपने अंदर झांकेंगे, अपने अंदर टटोलेंगे, तो हमें अपने आप पता लग जाएगा कि हम, हमारा अंदर से क्या, क्या पोजीशन है। कि हम बाहर से तो बहुत सुंदर लग रहे हैं, बाहर से तो एकदम साफ कपड़े पहने हुए हैं, नहा धो के तेल लगाकर बिल्कुल हम एक, तैयार होकर आए हैं, लेकिन अंदर से हमारी कितनी शुद्धता है वो हमें उसी समय पता लग जाएगी जब हम खुद को जांचेंगे। तो हम अपने समय दिया है परमेश्वर ने हमें जांचने के लिए कि हम अपने जीवन में थोड़ा रुके, जीवन की भागदौड़ से रुके और अपने आप को जांचें कि हम लोग सचमुच में उस हमारा जीवन वैसा है जैसा परमेश्वर चाहता है या अभी भी हमें बहुत अपने जीवन पर काम करना है। और सचमुच में हम सबको काम करना है। कोई ये नहीं कह सकता कि मेरा काम पूरा हुआ और मैं शुद्ध हो गया हूँ जैसा परमेश्वर चाहता है। हमें सबके अपने लगातार जब तक हम इस जीवन में हैं हमें अपने आप पे काम करते रहना पड़ेगा, अपने आप को इम्प्रूव करता रहना पड़ेगा परमेश्वर की नज़र में, अपने आप को शुद्धता, अपने अंदर शुद्धता लाते रहनी पड़ेगी। क्योंकि एक बार अगर हमने सोच लिया कि मैं शुद्ध हो गया तो उसी दिन, वो दिन हमारे लिए अच्छा नहीं होगा क्योंकि हम अपने बारे में, परमेश्वर के बारे में सोचना छोड़ देंगे। तो आइए हम सब प्रार्थना करें और परमेश्वर से उसकी सामर्थ्य मांगे कि वो हमें इन अपने वचन को पे चलने के लिए और वचन को मानने के लिए हमें प्रेरित करे। हे सर्वशक्तिमान दयालु परमेश्वर, धन्यवाद करते हैं आज के दिन के लिए और इस समय परमेश्वर वचन के लिए धन्यवाद करता हूँ। परमेश्वर हम सबको, जितने लोगों ने सुना है सबको आशीष दीजिए, अपने पीछे चलने का मन दीजिए परमेश्वर, और ख़ास तौर पर अपने वचन को अपने जीवन में ग्रहण करने का, उस पर चलने का, उसको मानने का भी हमारे सामर्थ्य दीजिए परमेश्वर, ताकि हमारा जीवन ऊपरी रूप से तो शुद्ध ना हो बल्कि अंदरूनी रूप से शुद्ध हो परमेश्वर। अंदर की शुद्धता जो आप चाहते हैं हमारे जीवन से, वो हमारे अंदर आ सके परमेश्वर। हमारे मनों को साफ़ कीजिए, हमारे दिलों को साफ़ कीजिए, हमारे दिमाग को साफ़ कीजिए, हमारी बुद्धि को साफ़ कीजिए परमेश्वर, ताकि हम पूरी तरह से शुद्ध हों और परमेश्वर आपको पीछे चले और आपको ग्रहण योग्य बन सके परमेश्वर। हम सबके साथ हुई अपनी आशीष हम सब पे बनाए रखिए। ये प्रार्थना आपके प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।